नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CG JOBS News पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको छत्तीसगढ़ में भर्तियों के लिए जारी किए गए आज के तीन नए विज्ञापनों की जानकारी एक एक करके देने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत में सबसे पहले आपको कार्यालय कलेक्टर जिला गरियाबंद के अंतर्गत में जारी किए गए विज्ञापन की जानकारी सबसे पहले दे रहे हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिला कौशल विकास प्राधिकरण गरियाबंद छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में काउंसलर के रिक्त तीन पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक योग्यताधारी अभ्यर्थी जो इन पदों के लिए अपनी पात्रताएँ रखते हैं, ऐसे अभ्यर्थी 14 दिसंबर 2020 से लेकर के 26 दिसंबर 2020 तक कार्यालयीन समय में शाम पाँच बजे तक पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र निर्धारित प्रपत्र में कार्यालय जिला कौशल विकास प्राधिकरण गरियाबंद के पते पर अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। कौशल विकास प्राधिकरण गरियाबंद में काउंसलर के कुल तीन पदों पर भर्तियां की जाएंगी। काउंसलर के पद पर चयनित अभ्यर्थियों को सात सौ पचास रुपये प्रति काउंसलिंग दिवस के हिसाब से अधिकतम बीस काउंसलिंग दिवस के लिए वेतनमान मानदेय का भुगतान किया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम किसी भी विषय या किसी भी संकाय में स्नातक ग्रेजुएशन की उपाधि केवल मांगी गई है। एम ए मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, master of social work, M B A उपाधि धारक अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। काउंसलर के इन पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों को छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवासी होना जरूरी है। छत्तीसगढ़ राज्य के स्थानीय निवासी छत्तीसगढ़ के किसी भी जिले से इस पद के लिए अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। आवेदकों की आयु सीमा एक जनवरी 2020 की स्थिति में न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम बैसठ वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। काउंसलर के इन पदों पर चयन के संबंध में अन्य दिशा निर्देश, विस्तृत जानकारी और आवेदन पत्र का प्रारूप आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, काउंसलर के पदों पर भर्तियों के संबंध में अन्य जिलों में भी भर्तियों की जानकारी हमने आप सभी को इस चैनल पर अन्य वीडियो के माध्यम से भी दिया हुआ है। अगर आप अन्य जिलों में काउंसलर के पदों पर भर्तियों के संबंध में जानकारी देखना चाहते हैं तो चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर के अन्य वीडियो भी देख सकते हैं। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन मुख्य स्वास्थ्य एवं चिकित्सा अधिकारी जिला बलौदाबाजार भाटापारा छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। यहाँ पर जिला खनिज संस्थान न्यास निधि डीएमएफ मद के अंतर्गत में विभिन्न पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी निर्धारित प्रारूप में अपना आवेदन पत्र बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस तीन बजे तक ईमेल के माध्यम से अपना आवेदन पत्र भेज पाएंगे। आवेदन पत्र भेजने के लिए अभ्यर्थी email ID N H M B B R E C दो हज़ार बीस at the rate Gmail dot com के माध्यम से अपना आवेदन पत्र बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस तीन बजे तक इसमें भेज सकेंगे। डीएमएफ मद के अंतर्गत में भर्तियों के लिए जारी किए गए विज्ञापन में रिक्त पदों का विवरण यहाँ पर इस प्रकार से है। यहाँ पर निश्चेतना विशेषज्ञ के कुल चार पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी, जिसके लिए योग्यता एमडी एनेस्थेसिया और डीए यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है। चयनित अभ्यर्थियों को एक लाख बीस हज़ार रुपये का वेतनमान जो है दिया जाएगा।
मेडिसिन विशेषज्ञ के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसके लिए योग्यता एमडी मेडिसिन मांगी गई है और एक लाख बीस हज़ार रुपये का वेतनमान जो है यहाँ पर दिया जाएगा। स्त्री रोग विशेषज्ञ के तीन पदों पर भर्तियाँ की जाएँगी, जिसके लिए एक लाख बीस हज़ार चयनित अभ्यर्थियों को वेतनमान दिया जाएगा। शिशु रोग विशेषज्ञ के भी दो पदों पर भर्तियाँ की जाएँगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को एक लाख बीस हज़ार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा। हड्डी रोग विशेषज्ञ के तीन पद पर भर्ती की जाएगी। शल्य चिकित्सा विशेषज्ञ के दो पद पर भर्ती की जाएगी, जिनमें दोनों पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को एक लाख बीस हज़ार रुपये का वेतनमान जो है दिया जाएगा। चिकित्सा अधिकारी के कुल नौ पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता एमबीबीएस यहाँ पर मांगी गई है। चयनित अभ्यर्थियों को सत्तर हज़ार रुपये का वेतनमान जो है दिया जाएगा। फार्मासिस्ट के एक पद पर भर्ती की जाएगी, जिसके लिए चयनित अभ्यर्थियों को बीस हज़ार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता degree in diploma in pharmacy यहाँ पर मांगी गई है। साथ ही साथ में फार्मेसी काउंसिल छत्तीसगढ़ में रजिस्ट्रेशन यहाँ पर मांगा गया है। रेडियोग्राफर के कुल तीन पदों पर भर्तियाँ की जाएँगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को बीस हज़ार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास रखी गई है और रेडियोग्राफर का यहाँ पर पैरामेडिकल कोर्स जो है मांगा गया है। साथ ही साथ में छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन भी यहाँ पर मांगा गया है। लैब टेक्नीशियन के कुल छः पद पर भर्तियाँ की जाएँगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को बीस हज़ार रुपये का वेतनमान यहाँ पर दिया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता डीएमएलटी या फिर बीएमएलटी कोर्स पैरामेडिकल में यहाँ पर मांगा गया है, या फिर पैथोलॉजी में यहाँ पर आपका पैरामेडिकल कोर्स मांगा गया है और पैरामेडिकल काउंसिल में जीवित पंजीयन यहाँ पर मांगा गया है। वार्ड बॉय के कुल तीन पदों पर भर्तियाँ की जाएँगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को बारह हज़ार रुपये का वेतनमान दिया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता केवल और केवल आठवीं पास रखी गई है, अन्य कोई भी योग्यता यहाँ पर नहीं रखी गई है। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी और सिक्योरिटी गार्ड के कुल मिलाकर बारह पदों पर भर्तियाँ की जाएँगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को दस हज़ार रुपये का वेतनमान यहाँ पर दिया जाएगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता केवल पाँचवीं पास यहाँ पर रखी गई है। पाँचवीं पास अभ्यर्थी यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के लिए और आठवीं पास अभ्यर्थी वार्ड बॉय के लिए अपना आवेदन पत्र यहाँ पर भेज पाएँगे। इन पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की न्यूनतम आयु सीमा 18 वर्ष और अधिकतम आयु सीमा 70 वर्ष से अधिक यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। जारी किए गए इस विज्ञापन में आपको इन पदों पर चयन के संबंध में विस्तृत नियम, शर्तें, शैक्षणिक योग्यता, आवेदन पत्र का प्रारूप और अन्य समस्त जानकारियाँ प्राप्त हो जाएँगी। साथ ही साथ में आपको आवेदन करने के लिए ईमेल आईडी एड्रेस भी प्राप्त हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर ईमेल आईडी के माध्यम से अपना आवेदन पत्र भेजना है। विस्तृत जानकारी के लिए आप इस विज्ञापन का अध्ययन कर सकते हैं। दोस्तों, आज की भर्ती के लिए अगला विज्ञापन कार्यालय कलेक्टर जिला कबीरधाम छत्तीसगढ़ के अंतर्गत में जारी किया गया है। यहाँ पर भी कौशल विकास प्राधिकरण के अंतर्गत में काउंसलर के रिक्त पदों पर चयन के लिए विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी पदों के लिए अपनी योग्यताएँ रखते हैं। अपना आवेदन पत्र इकतीस दिसंबर 2020 शाम पाँच बजे तक पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट के माध्यम से अपना आवेदन पत्र कार्यालय सहायक संचालक जिला कौशल विकास प्राधिकरण लाइवलीहुड कॉलेज परिसर महाराजपुर कबीरधाम छत्तीसगढ़ के पते पर भेज पाएंगे। यहाँ पर काउंसलर के कुल तीन रिक्त पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी, जिसमें चयनित अभ्यर्थियों को अधिकतम सात सौ पचास रुपये प्रति काउंसलिंग दिवस के हिसाब से से मानदेय का भुगतान किया जाएगा, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता न्यूनतम किसी भी विषय या किसी भी संकाय में स्नातक ग्रेजुएशन की उपाधि मांगी गई है। यहाँ पर एमए मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, master of social work, MBA के उपाधि धारक अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। आवेदकों को छत्तीसगढ़ राज्य का मूल निवासी होना जरूरी है। अभ्यर्थियों की आयु सीमा एक जनवरी 2020 की स्थिति में न्यूनतम 21 वर्ष और अधिकतम बैसठ वर्ष के मध्य यहाँ पर होनी चाहिए। काउंसलर के इन पदों पर चयन के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश और आवेदन पत्र का प्रारूप आपको इस विज्ञापन से प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताए गए तीनों भर्तियों की जानकारियों के लिए तीनों का पीडीएफ का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहां से आप इसे इन्हें डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, अपने ज़रूरतमंद दोस्तों और साथियों के साथ भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।